जय राम, जय सिया राम, जय हो हनुमान जी महाराज, जय हो बागेश्वर धाम सरकार। मेरे प्यारे सभी भक्तों, धन की चाहत तो सभी को होती है, लेकिन किसी को मिलता है तो किसी को नहीं मिलता है। जिसके घर में माता लक्ष्मी का अस्थायी निवास हो जाता है, उसके घर में धन धान सुख संपदा सब कुछ भर जाता है। सब लोग तो चाहते हैं कि माता लक्ष्मी मेरे घर में निवास करे, लेकिन सबके घर में नहीं निवास करते। इस वजह से मैं अपने इस चैनल पर गुरु जी के द्वारा बताए गए सब सारे एक एक करके मैं उपाय बताता रहता हूँ, जिसे हम सभी लोगों का इन उपाय को करना ही चाहिए। पता नहीं कौन सा उपाय हम पर कारगर हो जाएगा और उसी दिन से मेरे घर में दिन दूनी रात चौगुनी धन की वृद्धि होने लगेगी। इस वजह से आज मैं आपको जो स्क्रीन पर ये जो पौधा दिखाई दे रहा है ना, ये जो फूल दिखाई दे रहा है, इस फूल का मैं उपाय बताऊंगा। इस फूल का उपाय बहुत कारगर है। इस वजह से इस फूल का उपाय कम से कम एक बार, बहुत ही सरल उपाय है, कर लीजिएगा। वैसे इस फूल का नाम है सदाबहार, या कुछ लोग सदा सुहागन के नाम से भी जाना जाता है। वैसे यह पौधा यह फूल दिखने में तो बहुत ही खूबसूरत पौधा होता है। ऐसा माना जाता है कि जिसके घर के दरवाजे पर इस फूल को लगाया जाता है उसके घर में राहु केतु का दोष नहीं लगता है। इस वजह से उसके साथ में कुछ ऐसे उपाय भी यदि आप इस फूल वाला कर लेते हैं तो आपके घर में माता लक्ष्मी को आने से कोई नहीं रोक सकता। इसके साथ साथ आपके जीवन से सारे के सारे दोष समाप्त हो जाएंगे। मानसिक स्थिति तथा घर में सुख संपदा, आदर सम्मान तथा आपके घर के जो बच्चे पढ़ाई करते हैं, नौकरी, व्यापार, सब चीज़ में तरक्की होने लगेगी। इस वजह से आज मैं आपको इस फूल का जो मैं अचूक उपाय बताने जा रहा हूँ कि जैसा कि हमारे गुरुजी ने बताया, आप बस इस उपाय को एक बार करके जरूर देखिएगा। वैसे इस फूल का हमारे घर के सामने तो होता है, लगाते हैं, लेकिन सही दिशा में होना बहुत ही ज़रूरी है। सही दिशा में होने से हमारे घर का तथा हमारे परिवार के सभी लोगों का मान सम्मान इज्जत बना रहता है। इस फूल का सही दिशा यही है, हमेशा घर के पूरब में होना चाहिए। यदि घर के पूरब में होता है तो अति शुभ तथा बहुत ही अच्छा फल मिलता है। यदि इस फूल का उपाय करना चाहते तो अपने घर के किसी भी सदस्य को जो बहुत दिनों से बीमार हो, जो बीमार से ग्रसित रहता, उसका स्वास्थ्य ठीक नहीं रहता, तो बस आपको करना क्या है, इस फूल के पत्ते को लेकर के आपको दो बूंद इसके रस को निचोड़ करके आप जो उस बीमारी को, उस जो है मरीज को पिला दीजिएगा। बस कुछ ही दिनों के अंदर इस बीमारी से निदान मिलना शुरू हो जाएगा। बीमारी व्यक्ति का बीमार से वह धीरे धीरे छुटकारा मिलना शुरू हो जाएगा और उसका स्वास्थ्य बिल्कुल ठीक हो जाएगा। यदि आप भी सेवन करना चाहते हैं तो बिल्कुल ही सेवन कर सकते हैं। स्वास्थ्य संबंधी कोई भी समस्या रहेगी तो धीरे धीरे उस पर कंट्रोल होना शुरू हो जाएगा। वैसे ये जो सदाबहार का पौधा है, ऐसा माना जाता है कि यदि आपके घर के पूरब दिशा में लगाते हैं तो नकारात्मक ऊर्जा को अवशोषित करती है, लेकिन यह पौधा कभी सूखना नहीं चाहिए। इस वजह से समय से रोज सुबह में इसको सींचना चाहिए, पानी देना चाहिए सही समय से। यदि कुछ हमारे घर की महिलाएं इस पौधे को हल्दी और कुमकुम लगा करके टीकती हैं तो इसका बहुत ही अच्छा परिणाम मिलता है। ऐसा काम करने से हमारे घर में धन की कमी नहीं होती है, व्यापार, नौकरी तथा हर चीज़ में वृद्धि होती है, पैसा की कमती नहीं होती है। यदि सैलरी कम है तो आप इस उपाय को जरूर करिएगा। नौकरी व्यापार में हर तरीके से आप जो है आगे बढ़ना चाहते हैं, माता लक्ष्मी की प्राप्ति करना चाहते हैं, तो आपको ये जो फूल दिख रहा है सदाबहार का फूल, आपको इसके जड़ का बस इस अचूक उपाय को कर लेना है। उसके बाद आपके जीवन से सारी के सारी दरिद्रता खत्म हो जाएगी। तो आपको करना कैसे, ध्यान से सुनिएगा, ना समझ आए तो लिख लीजिएगा, लिखने के बाद आप इसको कर लीजिएगा। इस उपाय को यदि आप शनिवार के दिन या सोमवार के दिन करते हैं तो अति शुभ परिणाम मिलते हैं। तो सोमवार का दिन भगवान शिव का दिन होता है, शनिवार का दिन भगवान शनि का दिन होता है। तो यदि आपको शनि दोष लगा है तो आप शनिवार के दिन करिए, यदि भगवान शिव को प्रसन्न करना चाहते हैं तो आप जो है सोमवार के दिन करिए, आपके ऊपर है। तो सबसे पहले करना क्या है, एक दिन पहले ही आपको इसके जड़ को अर्थात इस फूल के पास में जा करके आपको न्योता देना है, इनविटेशन देना है कि मैं अगले दिन आपको यहाँ से थोड़ा सा जड़ आपकी ज़रूरत है। न्योता देना, इनविटेशन देना, निमंत्रण दे करके आपको उस पौधे को जड़ के लाना है। लेकिन कैसे लाना है, अगले दिन सुबह जाना है, जिस दिन आपने उनको निमंत्रण दिया है तो 4 से 5 बजे के बीच में जब थोड़ा थोड़ा अंधेरा रहे, कोई देखे नहीं, तो आपको उसके जड़ को थोड़ा सा तोड़ना, पूरा पौधा बर्बाद नहीं करना है, थोड़ा सा उसको जड़ को तोड़ करके लाना है। उसके बाद घर पर लाने के बाद अच्छे से गंगा जल से धो करके साफ करके पवित्र बना लेना है। जब वह बिल्कुल साफ हो जाता, आपको लेना है लाल वस्त्र। यह काम आपको पूर्णतः नहा धो करके करना है। इस जड़ को आपको लाल वस्त्र पर रखने के बाद इसके जड़ को उस लाल कपड़े पर रख देना है। यदि आप चाहें तो उस पर जो एक रुपये का सिक्का और जो लाल फूल अर्थात अड़हुल का फूल यदि आपको मिल जाए तो अति शुभ है। अड़हुल का फूल भी आप जो रख सकते हैं और आपके घर के पूजा मंदिर पे आप जा कर के माता लक्ष्मी के सामने इसको रख देना है। उसके बाद से माता लक्ष्मी से प्रार्थना करना है तथा कहना है कि हे माता, आप मेरे घर में निवास करिए। यदि आप कोई लक्ष्मी जी का मंत्र जानते हैं तो आप उस मंत्र का भी उच्चारण करिए। यदि मंत्र का उच्चारण कम से कम 108 बार करते हैं तो आपको हमेशा इसका अच्छा परिणाम मिलेंगे और जल्द ही आपके जीवन के सारे के सारे दुख दर्द समाप्त होते हुए नजर आएंगे। बस उसके बाद करना क्या है, अगले दिन 24 घंटे इसको वहीं पर वैसे ही छोड़ देना। अगले दिन सुबह के समय में जब आप पूजा करते हैं तो उसी समय जा करके इसको गट्ठर बना करके आपको अपने किसी तिजोरी में जहाँ पर पैसा रखते हो, जहाँ पर व्यापार का काम करते हो, ये सब जहाँ पर भी आपको धन भंडार हो, आपको वहाँ पर ले जा कर के रख देना है। ध्यान रखिएगा, जहाँ पर भी आप इसको रखें किसी के नज़र नहीं पड़ना चाहिए। आप चाहें तो दुकान के तिजोरी में रख सकते हैं, जहाँ पर पैसा रखा जाता है छुपा करके आप भले ही इसको अच्छे से रख दें ताकि किसी के नज़र नहीं पड़े। एक हफ्ता के अंदर यकीन मानिए माता लक्ष्मी का आशीर्वाद आपके ऊपर बरसने लगेगा और धन धान की कमी सब कुछ जो है पूरा होने लगेगा। यदि आप भगवान शिव को प्रसन्न करना चाहते हैं, एक और उपाय इसको कर लीजिएगा। सोमवार के दिन, वैसे सावन का महीना चल रहा है, सावन महीने में यदि आप सोमवार के दिन, ये जो फूल होता है वैसे दो रंग में होता है, एक जो लाल कलर के अर्थात गुलाबी में होता है, एक सफ़ेद कलर का, तो दोनों में से कोई भी आप फूल ले लीजिए। इस फूल को लेने के बाद आपको शिव मंदिर में जाना है और भगवान शिव के लिंग पर यदि जा करके आपको जल चढ़ाने के बाद यदि समर्पित कर देते हैं और उसके बाद भगवान शिव से जो कुछ भी मनोकामनाएं कहते हैं वह अवश्य ही भोले बाबा आपकी मनोकामना को पूरा करेंगे। आप इस उपाय को एक बार जरूर करके देख लीजिएगा, शायद आपकी विनती भोले बाबा सुन ले तथा माता लक्ष्मी का आशीर्वाद आपके साथ में बरसने लगे और आपके जीवन में धन धान की कमी कभी नहीं होगी।